देखिए, इन्वेस्टिंग की जब भी बात आती है ना, तो दो तरह से इन्वेस्टिंग लोग करना प्रेफर करते हैं। एक होता है एक्टिव इन्वेस्टिंग, एक होता है पैसिव इन्वेस्टिंग। पैसिव इन्वेस्टिंग क्या हो गया, जहाँ पे हमने एक इंस्ट्रूमेंट चूज़ किया कि ओके ठीक है, हम इस तरह के इंस्ट्रूमेंट में अगर पैसा लगा के छोड़ देते हैं, जैसे जैसे इसका इंडेक्स ग्रो होते रहेगा तो हम भी ग्रो हो जाएंगे। तो जनरली जितने भी इंडेक्स इन्वेस्टिंग्स हैं सब के सबको हम कैटेगराइज करते हैं पैसिव इन्वेस्टिंग। और एक्टिव इन्वेस्टिंग क्या हो गया, हम रोज़ सोच रहे हैं कि आज रिलायंस का शेयर का दाम बढ़ेगा क्या, आज एच डी एफ सी का दाम बढ़ेगा क्या, उसको हो गया एक्टिव इन्वेस्टिंग। तो एक्टिव इन्वेस्टिंग और पैसिव इन्वेस्टिंग दो अलग अलग तरह की चीज़ें हैं। अब वो अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग रिकमेंडेशन की जाती हैं। से फॉर एग्जांपल कि मान लो आप जॉब वाले हो, तो आप डेली डेली मार्केट ट्रैक करना आपके लिए वो पॉसिबल नहीं है, लेकिन आपको चाहिए कि थोड़ा पैसा आपका फास्ट ग्रो करे, क्योंकि एफडी में मान लो छः परसेंट सात परसेंट के रेट में ग्रो करेगा, आ, दूसरे डेट इंस्ट्रूमेंट से मान लीजिए आठ नौ परसेंट में ग्रो करेगा, बट आपको अगर तेरह चौदह परसेंट का ग्रोथ चाहिए या उससे ज़्यादा का ग्रोथ चाहिए तो उसके लिए इंडेक्स इन्वेस्टिंग सबसे अच्छा होता है। इंडेक्स इन्वेस्टिंग में भी मल्टीपल टाइप के हैं, एक लार्ज कैप इन्वेस्टिंग हो गया, एक इंडेक्स बेसिस पे मतलब Nifty फिफ्टी वाला इन्वेस्टिंग हो गया, एक आपका Nifty मिड कैप हो गया, एक Nifty स्मॉल कैप हो गया। तो इंडेक्स इन्वेस्टिंग भी मल्टीपल टाइप की होती है, कैटेगरी ऑफ इंडेक्स के हिसाब से इंडेक्स इन्वेस्टिंग होती है। अब ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Nifty स्मॉल कैप 250 का सिलेक्ट 50 इंडेक्स। अब ये आप बोलोगे सर इतना स्पेसिफिक क्यों हो गया? देखिए स्मॉल कैप में 250 स्टॉक्स होते हैं, बट उसके भी जो टॉप 50 स्टॉक्स हैं वो बेसिकली वो स्टॉक्स हैं जो बहुत जल्दी फाइट कर रहे हैं मिड कैप में जाने के लिए, तो उनमें ग्रोथ पोटेंशियल ज़्यादा है कंपेयर टू बाकी जो बचे 200 स्टॉक्स हैं उसमें, राइट। तो 250 में से जो टॉप 50 स्टॉक्स हैं उसको सिलेक्ट करके जो इंडेक्स बनाया गया है उसको कहते हैं हम Nifty small cap 250 select 50 index. अब ये जो इंडेक्स है इसमें इन्वेस्टिंग का डायरेक्ट कोई इंस्ट्रूमेंट अभी अवेलेबल नहीं था, बट अभी Max Life आप लोगों के लिए एक इंस्ट्रूमेंट लेके आया है जहां पे आप इसमें इन्वेस्टिंग कर सकते हो एंड आपको बहुत अच्छा रिटर्न भी मिल सकता है, क्योंकि हिस्टोरिकली इसने बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। तो उन डिटेल डिस्कशन पे तो हम आएंगे, पहले मैं बता देता हूँ कि मैं कौन से इंडेक्स की बात कर रहा हूँ और वो क्या परफॉर्मेंस अभी तक दे के रखा है। तो चलिए एक बार चार्ट पे ले चलता हूँ आपको। ये मंथली चार्ट है आ, हमारे स्मॉल कैप 250 इंडेक्स का, और थ्रू थ्रू आउट द सीरीज ये ऐसा ही रहा है, राइट। अब आप नोटिस करके देखो तो आज ये अपने हाई के पास ऑलमोस्ट बैठा हुआ है एंड uh, आज से 10 साल पहले देखोगे तो वो समथिंग थर्टीन हंड्रेड समथिंग था, आज फिफ्टी फाइव हंड्रेड समथिंग चल रहा है। ये इंडेक्स की वैल्यू है। तो मतलब आप सोचो कि नॉर्मली किसी ने अगर 10 साल पहले भी पैसे लगाए होते तो वो अपने पैसे को मल्टीफोल्ड करके बैठा होता, और एवरेज रिटर्न ये जो इंडेक्स है ना, इसने 20 से 22 परसेंट इंडेक्स में रिटर्न इसने दिए हैं सी के हिसाब से। तो 10 साल में अगर 22 परसेंट बीस परसेंट सी कोई इंडेक्स अगर देता है तो उसको हम अच्छा इंडेक्स ही मानेंगे। और आप लोगों ने ये सुना भी होगा काफ़ी लोगों से कि स्मॉल कैप में जो इन्वेस्टिंग में जो जितना रिटर्न मिलता है उतना कहीं और नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये तो हो गया जो हम इंडेक्स की बात कर रहे हैं कि ये इंडेक्स क्या कर रहा है, तो इंडेक्स ये अच्छा कंसिस्टेंटली अच्छा रिटर्न दिए जा रहा है, राइट। तो ये हो गई फर्स्ट चीज। अब सेकंड चीज, जो इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट की मैं बात कर रहा हूँ उसके बारे में चलते हैं। तो चलिए एक बार मैं इसमें आता हूँ, इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट जो है, तो ऑन एन एवरेज अगर आप देखोगे ना तो कोई फाइव थाउजेंड पर मंथ भी अगर इन्वेस्ट करता है ना इस तरह के फंड्स में, और बीस साल बाद विड्रॉ करता है, तो जो बेस्ट परफॉर्मिंग फंड्स हैं सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट पे भी अगर मिलता है, और ये कंजर्वेटिव हुआ, स्मॉल कैप इंडेक्स ने इससे ज़्यादा रिटर्न दिया है, फिर भी वो सत्तर लाख का लमसम बना लेता है आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स, ठीक है। लेकिन हम जिसकी बात कर रहे हैं मैक्स, ये Max Life का स्मॉल कैप इंडेक्स, ये जो इंडेक्स है ये ट्वेंटी टू परसेंट रिटर्न दे के बैठा हुआ है, और ये नया फंड ऑफर है, मतलब ये जस्ट अभी फंड लॉन्च ही हुआ है। तो इस फंड में क्या है, ये वो इंडेक्स है जिसने ट्वेंटी टू परसेंट रिटर्न दे के रखा है, ठीक है, वेरी गुड। तो रिटर्न पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा सही बैठ रहा है। प्लस अगर इसमें जो प्रोजेक्शन है अगर सेम तरीके से चलता रहा, जैसे अगर आपको इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे भरोसा है कि अभी हम थ्री ट्रिलियन इकोनॉमी है, कल फाइव ट्रिलियन होंगे, उसके बाद फिफ्टीन ट्रिलियन होंगे, ट्वेंटी ट्रिलियन होंगे, हम ऐसे ग्रो करते रहेंगे, राइट। प्लस जैसे इंडियन इकोनॉमी दिन पर दिन ग्रो कर भी रही है, तो अगर आप मान लो नॉर्मली अगर आप से फाइव थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करोगे पर मंथ, तो आपका लमसम पे आउट रफली वन सी आर के आसपास आ जाता है। तो ये एक तो हो गया कि बीस साल के बाद हमको इतना रिटर्न दिखता है। ये लोग जो बता रहे हैं आपको कि वन लाख अगर किसी ने टू थाउजेंड थर्टीन में इन्वेस्ट किया होता तो आज वो सेवनटीन सेवन पॉइंट फाइव लाख बन गया होता। तो ये बेसिकली कैसे कैलकुलेशन आ रहा है कि इस इंडेक्स में बहुत बार अप डाउन हुआ होगा, आप रेगुलरली इन्वेस्ट कर रहे हो तो उसमें डिप भी मिला होगा, अप भी गया होगा, तो डिप्स में भी आपने इन्वेस्ट किया है, हाई पे भी इन्वेस्ट किया है, उसका एवरेज समेशन में आपका सेवन टाइम्स हो गया है। अभी तक किसी ने उस समय इन्वेस्ट किया होगा तो अभी तक अच्छा खासा रिटर्न में बैठा हुआ है। अगर हम देखेंगे तो ग्रोथ पोटेंशियल तो इसमें है ही, क्योंकि स्मॉल कैप फंड है, मार्केट रिटर्न्स आपको मिल रहे हैं, प्लस आपको टैक्स सेविंग हो रही है। टैक्स सेविंग कैसे हो रही है, जब जो भी अमाउंट आप इन्वेस्ट करोगे उसका आप एटी सी में डिडक्शन ले सकते हो। तो मान लो अगर आप आ, साल में डेढ़ लाख आपको सेव करना है एटी सी में, तो आपको इसमें मिनिमम दो हज़ार से स्टार्ट होता है, तो आप कोई भी अमाउंट से कर सकते हो, आप पाँच हज़ार से, सात हज़ार से, आप जब चाहो तब उतना अमाउंट से कर सकते हो। तो ये इन्वेस्टिंग भी आप कर सकते हो। उसके बाद आपको लाइफ कवर, जो भी अमाउंट आप इन्वेस्ट करते हो फर्स्ट डे से ही उसका 120 टाइम्स आपका लाइफ कवर स्टार्ट हो जाता है। तो मान लो अगर आपने पाँच हज़ार रुपये का मंथली प्रीमियम डिसाइड किया तो 120 टाइम्स मतलब अप्रोक्सीमेटली छः लाख का आपका आ, मतलब इंश्योरेंस एक स्टार्ट हो जाता है और वो बेसिकली एक लाइफ कवर है कि मतलब आपको अनसर्टेनली आज कुछ हो गया तो आपको कम से कम वो एक अमाउंट छः लाख रुपए लमसम आपके फैमिली को मिल जाएगा। प्लस जो आपका इन्वेस्टेड रहेगा उस हिसाब से तो जो मिलना है वो मिलेगा ही। तो ये एक आपको एडवांटेज हो गया, ठीक है। दस साल तक आपने इन्वेस्ट कितना किया, सिक्स लाख। उसके बाद जैसे जैसे आप आगे इन्वेस्ट करते जाते हो वो बड़ा बड़ा सम और ऐड होते जाता है, तो आपने दस साल तक इन्वेस्ट किया एंड ट्वेंटी ईयर तक आपको अच्छा रिटर्न बन के आता है। तो धीरे धीरे हर साल कंपाउंडिंग होती रहेगी, उस हिसाब से मिलता रहेगा। तो डिटेल्स इसका मैं डिस्क्रिप्शन में आपको छोड़ दूंगा, पॉलिसी बाजार के लिंक से आपको जाना रहेगा, आप डिटेल सारे चेक करिएगा एंड उसके बाद अगर आपको सही लगे तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके देख सकते हैं। बेनिफिट मैंने बता दिया कि new market new fund offer है, तो एकदम दस रुपये एन पे आपको मिल रहा है। लाइफ कवर इसमें इनबिल्ट है, एटीसी का डिडक्शन भी है, पार्शियल विड्रॉल भी आप कर सकते हैं। डिटेल्स पूरा पढ़ लीजिएगा। और अगर आपने आ, क्या नाम है इसका, जो भी पैसा आपने इन्वेस्ट किया है उसकी गारंटी हमेशा रहेगी। तो जो आपने इन्वेस्ट किया है, मार्केट अगर नेगेटिव रिटर्न भी दे रहा है ना, आपको आपके पैसे की गारंटी ये दे के चल रहे हैं। ये हो गया। प्लस पॉलिसी बाजार एक सर्टिफाइड पार्टनर है Max Life इंश्योरेंस का, तो हैजल फ्री आपका रहेगा, तो वो आप देख सकते हैं। और जो भी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज है पब्लिकली डिस्क्लोज्ड हैं, और आ, मतलब इसमें हमको ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत है नहीं। एटीन ईयर्स का मिनिमम एज होना चाहिए, दस साल आपको इन्वेस्टिंग करनी है मिनिमम, बीस साल भी आप कर सकते हो चाहो तो। मिनिमम मंथली इन्वेस्टमेंट दो हज़ार से स्टार्ट है, ईयरली आपका थर्टी सेवन थाउजेंड मिनिमम होना चाहिए। तो ये आप अपने हिसाब से अपना प्लान करके कर सकते हो। तो आप चाहो तो इसको देख लो, मैं डिटेल डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, और आप रिटर्न्स वगैरह भी कंपेयर कर सकते हो। तो लास्ट कुछ ईयर्स में कितना अच्छा रिटर्न्स दिया है इसने और बाकी फंड्स के कंपैरिजन इसके रिटर्न्स बहुत अच्छे बैठे हुए हैं, तो पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा, आप उसको चेक कर लीजिएगा डिटेल में। एंड अभी फंड लॉन्च्ड है, चल रहा है, टाइम जल्दी ही ख़त्म होने वाला है, तो आप उसको इन्वेस्ट कर लीजिए, आपको फ़ायदा ज़रूर देगा। और अब बस एक वीक ही बचा है, तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट चाहें तो अपना प्लान करके टैक्स सेविंग के हिसाब से भी करना है तो उस हिसाब से भी कर लीजिए, और फ्यूचर रिटर्न के हिसाब से करना है तो उस हिसाब से भी आप कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।